Hello dear students, next question देखो। If A is a orthogonal and voluntary matrix then A is, अगर कोई ए एक ऐसा मैट्रिक्स है जो ऑर्थोगोनल भी है और वॉलेंट्री भी मैट्रिक्स भी है, तो ये दोनों की डेफिनेशन देखो। एक की डेफिनेशन तो मैंने बताई हुई है वॉलेंट्री की, ऑर्थोगोनल और वॉलेंट्री दोनों मैट्रिक्स हैं, तो बताना है आपको ए क्या होगा, यूनिट मैट्रिक्स होगा, सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगा, या स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो देखो कैसे करेंगे अपने, पहले आपको मैं बता दूं वॉलेंट्री मैट्रिक्स क्या होता है। वॉलेंट्री मैट्रिक्स तो वो होता है, मैंने आपको बताया था, ए का स्क्वायर करने पे आई आता है तो उसको बोलते हैं क्या, वॉलेंट्री मैट्रिक्स। ठीक है, ए का स्क्वायर करने पे आई आता है तो उसको क्या बोलते हैं, वॉलेंट्री मैट्रिक्स। और ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, अगर ए को अगर अपने उसके ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई कर दें तब आई आए तो उसको बोलते हैं ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। ठीक है, ये दो टाइप के मैट्रिक्स याद रखना। अगर ए को ए से मल्टीप्लाई करने पे आई आए तो वॉलेंट्री मैट्रिक्स, और अगर ए को ए के ट्रांसपोज से मल्टीप्लाई करें तो वो आता है ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स। तो बाय इक्वेशन है वन एंड टू, ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। By equation one and two ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, equal. A A is equal to क्या हो जाएगा, ए ए की टी। ठीक है, ए के ए के इनवर्स से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दो या ए से कट कर देंगे तो ए is equal to क्या बचेगा, ये ए is equal to किसके इक्वल बचेगा, ए की टी के। तो ए is equal to आ जाएगा ए की पावर टी। तो अगर किसी का ट्रांसपोज उसी मैट्रिक्स के इक्वल आता है तो इसकी डेफिनेशन होती है, आपको पता है क्या डेफिनेशन होती है, इसको बोला जाता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, इसमें आपको तीन चीज़ें याद रखनी है, एक तो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स और एक वॉलेंट्री मैट्रिक्स और एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स, तो आपको पता ही है। Thank you.